यूपीएससी में एक से एक फर्जीवाड़े की खबरें सामने आ रही है जो आपको झकझोर देगी। सबसे पहले एक खबर आपको बता रहे हैं जो सोशल मीडिया पर आज वायरल है और उस खबर को लगातार लोगों ने शेयर किया है और इस खबर को देखकर लगता है कि किस तरह के हालात हैं और क्या इस तरह की बेईमानी हो सकती है, और वो भी यूपीएससी के एग्जाम में। ये तस्वीरें देखिए, ये खुद यूपी पुलिस ने इनको बधाई दी है। इनका नाम है, सोचिए, या तो ज्योति मिश्रा की माता जी दलित हैं, क्या ये संभव है कि दलित महिला अगर सवर्ण से शादी करते हैं तो भी उसकी संतानें एससी माना जाएगा, या एक खुल्लम खुल्ला फर्जीवाड़ा है? ये ये ज्योति मिश्रा हैं, इनको 432वीं रैंक मिली है और ये एससी कम्युनिटी से आती हैं। इनके पिताजी भी मिश्रा हैं। इसको लेकर कंचन यादव ने ट्वीट किया है कि किस तरह का फर्जीवाड़ा है। अगर इनके पिताजी ने शेड्यूल कास्ट महिला से भी शादी की है, इनकी माँ शेड्यूल कास्ट है, तो भी इनका डोमिसाइल जनरल ही रहेगा। कायदे से अगर फादर एससी समाज से आते हैं तो उनका डोमिसाइल माना जाता है। तो इसको लेकर जो है वो लगातार ये बातें, खबरें सामने आ रही है। लेकिन ये तो एक खबर है, इसके आगे सोचिए, ये रवि कुमार सिहाग है। रवि को यूपीएससी 2018 में 337वीं रैंक के साथ आईआरटीएस में ज्वाइनिंग मिली। फिर 2019 में एक सौ तीन सौ सत्रहवीं रैंक के साथ आईडीएएस पद मिल गया। रवि का सपना ये होने का था। फिर रवि ने दो साल तैयारी की और सीएससी 2021 में आठवीं रैंक हासिल की। इस बार रवि को ईबीएस सर्टिफिकेट लगाना पड़ा पड़ गया, शायद बिना सैलरी नौकरी कर रहे हों। बताइए, इनकी अपनी सैलरी इतनी मिल गई होगी जिससे ये गरीबी रेखा से ऊपर आ सकते हैं। उसके बाद भी इनका इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का रिजर्वेशन मिल गया। तो सोचिए 10% का जो रिजर्वेशन है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का, उसको हर जगह लागू कर दिया गया है और उसकी वजह से सोचिए 10% सीटों की गलती गलतियां हो रही है। और ये सारी चीज़ें अब पब्लिक डोमेन में आ रहा है जिस तरह से हाल ही में, और आज सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग इस तरह की खबरें को लिख रहे हैं। तो उसी में से कुछ खबरें मैं आपको बता रहा हूं जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर किस तरह से लोग सर्टिफिकेट, फर्जी सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं। इस देश में S C, S T, O B C के सर्टिफिकेट भी लोग फर्जी बनाते हैं। आज आप विश्वजीत पांडा हैं, आपने 2016 में एनआईटी राउरकेला से बीटेक की और उसके बाद इन लिंडा इंडिया लिमिटेड में नौकरी की। आपके पिताजी सरकारी मास्टर हैं और आपके भाई 2015 बैच के आईआरएस अधिकारी हैं। सोचिए, बावजूद इसके आपने ईबीएस सर्टिफिकेट बनाया और 343 रैंक के साथ यूपीएससी 2023 में हाथ साफ किया। अब बताइए, जिनके घर में ऑलरेडी आईआरएस हो वो कैसे गरीबी रेखा से नीचे आ सकते हैं? ये वो सारे गड़बड़ झाला हैं जिस पर टीवी अखबार बात नहीं करेगा।
रवीश कुमार भी बात नहीं करेंगे, अभिसार शर्मा भी बात नहीं करेंगे, अजीत अंजुम, पुण्य प्रसून वाजपेयी, दीपक शर्मा, संजय शर्मा भी बात नहीं करेंगे। तो सोचिए कैसे इस देश में गड़बड़ियां हो रही है और किस तरह का फर्जीवाड़ा चल रहा है। ये आयुषी जैन है, ये यूपीएससी 2020 में पचासवीं रैंक के साथ आईपीएस बनी थी। इन्होंने सरकारी नौकरी ज्वाइन तो की, लेकिन मैडम को आईएएस बनने का मन था। फिर किसी ने मैडम को यूबीएस सर्टिफिकेट बनाने का नुस्खा बता दिया, इसी के साथ मैडम 2022 में आईएएस हो गई। तो ये ये सारे फैक्ट जो है मुकेश मोहन ने रखे हैं। उसके बाद कंचना यादव जो है प्रवक्ता हैं, उन्होंने भी ये किया है। और नॉट फाउंड सुटेबल और वैकेंसी में बेईमानी की खेल लगातार जारी है। यूपी में एक, एक वैकेंसी है ये फार्मासिस्ट की, उसको बता रहा हूँ, ये कहाँ की वैकेंसी है वो भी मैं बता दूँ, जो सोशल मीडिया पर है। सोचिए, नहीं ये यूपीएससी की, यूपीएसएससी उत्तर प्रदेश की वैकेंसी है। सोचिए तीन सौ संतानवे टोटल सीट है, जनरल एक सौ इकसठ, एस सी तिरासी, एस टी सात और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन 107 और ओबीसी उनचालीस। अब बताइए 10 परसेंट वाले की सीट 107 कैसे हो गई और 27 परसेंट का सीट जो है वो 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 कम कैसे हो गया। तो इस तरह की बेईमानी सब जगह आ रही है कि आ, किस तरह से लोग इस तरह की गड़बड़ियाँ कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर लिखा जा रहा है। और इसलिए कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और तमाम सवर्ण लोग जो हैं इस पर आपको बात नहीं करेंगे, इस पर नहीं बताएंगे। तो ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर अभी वायरल है, बताया जा रहा है। क्या ईवीएस बनाने में फर्जीवाड़ा हो रहा है। ये रवि कुमार सिहाग है, रवि को यूपीएससी 2018 में आईआरटीएस ज्वाइनिंग की थी, तो ये तो अपने ही नौकरी से उसको पार कर गए होंगे, उसके बाद भी इस तरह के हालात हैं। और यह सूर्य प्रताप सिंह, मैं नहीं कह रहा हूँ, सूर्य प्रताप सिंह रिटायर्ड आईएएस हैं। दो हज़ार सत्ताईस के चुनाव में क्या होगा, आज तीन लोग भेंट करने आए, एक बड़े पत्रकार, एक अधिकारी, एक राजनीतिक व्यक्ति। ये तीनों गोरखपुर, बलिया और बाराबंकी से थे। उत्तर प्रदेश की राजनीति पर चर्चा छिड़ी। उन्होंने बताया थानों तहसीलों में भ्रष्टाचार चार गुना हो गया है, निर्दोषों पर जातियां बेइंतहा बढ़ी है। सामान्य कार्यकर्ता को की छोड़िए, डीएमएसपी विधायक तक का फोन नहीं उठाते, कोई कार्य नहीं हो रहा। बेरोजगार युवाओं का सब्र बांध टूट रहा है, ओवर ओवर एज हो रहे हैं। पाँच किलो राशन, फ्री राशन का इम्पैक्ट खत्म हो चुका है, राशन पाने वाले भी सरकार को गाली दे रहे हैं। दोनों डीसीएम ब्रजेश पाठक और केपी मौर्य के यहाँ कार्यकर्ता याचियों की भीड़ लगी रहती है, जो काम करा पाते हैं करा लेते हैं, नहीं तो कुछ नहीं। उनका निष्कर्ष था कि यदि यही हालात रहे तो बीजेपी दो हज़ार सात में वापसी संभव होगी, असंभव होगी। पता नहीं मैं योगी आदित्यनाथ को इस प्रकार का फीडबैक मिल रहा है नहीं, ये नितांत ईमानदारी से लिख रहा हूँ, किसी को बुरा लगे या भला। तो यूपी सरकार की आलोचना जो है वो सूर्य प्रताप सिंह ने दोबारा से शुरू कर दी है और वो आरोप लगा रहे हैं। तो सोशल मीडिया पर ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो आज वायरल है। और सोचिए इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर किस तरह की गड़बड़ी हो रही है। कंचना यादव ने ये ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर वायरल है कि किस तरह से इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर फर्जीवाड़ा हो रहा है, इनकी जांच होनी चाहिए, कम से कम जांच तो हो, जैसे अभी महाराष्ट्र वाले मामले में जांच हो रही है। तो आ, लोग सोचिए जो पहले इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का सर्टिफिकेट लगा रहे हैं और अमीर लोग इतना, तो ये तमाम जो सवर्ण समाज के जो अमीर गरीब लोग हैं उनका अधिकार अमीर लोग खा रहे हैं। तो एक तरह का इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर सबसे बड़ा फ्रॉड चल रहा है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और वहीं S C S T O B C को एन एफ एस किया जा रहा है। एन एफ एस की हकमारी अनवरत जारी है। दिल्ली विश्वविद्यालय में शिक्षा शास्त्र विभाग का अंतिम परिणाम, S C S T associate professor not found suitable, O B C professor N F S. और दिल्ली विश्वविद्यालय की ई सी जैसी सर्वोच्च समिति ने इसे संस्तुति दे दी। इतने द्रोणाचार्य भरे हैं तो मनुस्मृति अलग से क्यों पढ़ाना है। सोचिए, लगातार not N F S C किया जा रहा है तो S C S T O B C की नौकरियां जा रही है। और मैं कह रहा हूं, ये जो नौकरी इंटरव्यू देने वाले लोग हैं, आप लोग मत डरिए। सामाजिक अधिकारों के लिए कम से कम लिखिए, पढ़िए, बोलिए, नहीं तो आपकी नस्लें गूंगी हो जाएंगी। और ये तस्वीरें देखिए, एस सी एस टी और ओ बी सी आरक्षण के साथ किस स्तर का घोटाला किया जा रहा है आप भी देख लीजिए। एक जनरल कैटेगरी से ब्राह्मण समाज की लड़की एस सी की फर्जी डिग्री बनाकर आई ए एस बन गई, आरक्षण की डकैती चल रही है। ये खुद कंचना यादव ने लिखा है, मैं इसकी पुष्टि नहीं करता हूं, हो सकता है कोई मिश्रा लगा के, टाइटल लगा के भी एससी समाज से हो सकता है, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम होती है, इसलिए इस तरह की बातें कही जा रही है। उनका कैटेगरी एससी दिखाया जा रहा है और उनका नाम ज्योति मिश्रा है, पिताजी का नाम भी मिश्रा है, लेकिन टाइटल से आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं, तो फैक्ट पर जाना बहुत ज़रूरी है। धीरे धीरे पता चल जाएगा। मैं इसकी पुष्टि नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर लगातार खबरें आ रही कि फर्जी फर्जी सर्टिफिकेट लोग बनवा रहे हैं। आपकी क्या प्रतिक्रिया है? शुक्रिया।
national Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।